हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। CBSE 36 sample question paper की मैंने एक बुक परचेज की थी अमेज़न से, गुरुकुल की बुक है ये। तो मैथ के तो हम Sample Paper इसके देख चुके हैं, अब साइंस के थोड़े Sample Paper मैं आपको दिखाता हूं किस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको बुक अच्छी लगे तो आप इसका, इसको अमेज़न से जाके बाय कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हमारे पास ये है Sample Paper Science का। तो मैंने आपको बताया था कि इस बुक के अंदर सभी सब्जेक्ट्स के Sample Paper अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे देखो सेक्शन ए है हमारा। सेक्शन ए के अंदर हमारे क्वेश्चन किस टाइप से मिलेंगे। यहाँ पे एक चॉइस का क्वेश्चन दे रखा है, the electronic configuration of an element is 284, state its. मतलब किसी की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे दे रखी है 284। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि ये कौन सा एलिमेंट है जिसका 14 एटॉमिक नंबर होता है, वो कौन सा होता है हमारा, आपको पता है, ठीक है। मैं नहीं हिंट दूंगा यहाँ पे कुछ भी क्योंकि आप प्रिपरेशन कर चुके हैं। उसकी बेसिस पे आपने क्या बताना है, group and period in modern periodic table, उसका ग्रुप कौन सा होगा, पीरियड कौन सा होगा, ये बताना है। Name and write its one physical property, तो उस एलिमेंट की फिजिकल प्रॉपर्टी आपको बतानी है। सबसे पहले देखना है वो मेटल है, नॉन मेटल है या मेटलॉइड है, वो भी आपको पता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। उसके बाद क्या दे रखा है, the element belong to third period and group 16 of modern periodic table. वो एलिमेंट बताना है जो थर्ड पीरियड में होता है और ग्रुप 16 में लाई करता हो, ठीक है। उस एलिमेंट की यहाँ पे प्रॉपर्टीज आपसे पूछ रखी है, वो आपको डिफाइन करनी है। इसका मतलब आपको पीरियोडिक टेबल की अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट है carbon has the unique property to form bonds with each other carbon atoms. मतलब कार्बन के पास क्या होता है, एक प्रॉपर्टी होती है जिसके साथ वो क्या करता है, दूसरे कार्बन एटम्स के साथ बॉन्डिंग बहुत इजीली बना लेता है। तो वो प्रॉपर्टी कौन सी होती है वो बतानी है। Name the unique property, give reason for unique property of carbon atom. वो प्रॉपर्टी जो होती है उसकी यूनिक प्रॉपर्टी किस वजह से होती है वो बताना है। Draw the structure of cyclohexane, cyclohexane का आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। Next answer the following questions. हमारे पास यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, ये आपने देखने हैं, करने हैं। ये तो सिंपल है, आप कर लोगे, आपने पढ़ रखे हैं सारे चैप्टर्स अच्छे से। तो ये हमारे पास क्वेश्चंस है। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, what are dominant and recessive traits. Chapter number 9 से क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर मिलेगा एग्जाम में। इसके ऑप्शन में दे रखा है हमें यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ये भी आप देख सकते हैं, ये हमारा रिप्रोडक्ट, रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर से है। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं, explain why fertilization is possible it makes if make mating takes place during the middle of a menstrual cycle. तो ये क्वेश्चन भी हमारा क्या है, रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर से, तो देख लेना ध्यान से। नेक्स्ट दे रखा है in the following food chain grass provides 4000 joule of energy to the grasshopper. तो ग्रास, ग्रास होपर, फ्रॉग, स्नेक्स, इसकी आपको क्या करनी है, यहाँ पे फूड चेन आपको ड्रॉ करनी है। आगे क्या कहा, how much energy will be available to snakes and frog. Snakes और फ्रॉग के लिए कितनी एनर्जी यहाँ पे बचेगी, तो चैप्टर के अंदर बता रखा है किस तरीके से साइकिल ड्रॉ की जाती है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है, परमानेंट मैग्नेट क्या होती है, उसके यूज क्या होते हैं, डिफाइन ए कंपास डायरेक्शन के लिए होता है, state Fleming right hand rule, right hand rule को डिफाइन करना है। थंब को फर्स्ट फिंगर मिडल फिंगर को आपको क्या करना है, स्ट्रेच करना होता है 90 डिग्री पे। तो आपको पता है थंब क्या करता है, पेरेंट्स मदर चाइल्ड। तो पेरेंट्स क्या करता है आपको पता है, ये हमारा थंब जो है फोर्स की डायरेक्शन को, ये किसको और ये किसको, करंट की डायरेक्शन होती है। ये सब आपको पता है, मैं नहीं बताऊंगा, बस आपको क्वेश्चंस यहाँ पे दिखा रहा हूं मैं। नेक्स्ट सेक्शन बी पे देखते हैं, ये फिर हमारा पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है, वो आप इजिली देख लेना। नेक्स्ट देखेंगे, इसकी चॉइस में दे रखा है explain the periodicity of the following properties of element. Atomic radius को डिफाइन करना है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को आपको डिफाइन करना है, ठीक है, कर लेना है क्वेश्चन। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या दे रखा है हमें, क्वेश्चन नंबर 9 दे रखा है, ये रहा हमारे पास। List two properties of carbon which leads to the huge number of carbon compound we see around us. ऐसा ही क्वेश्चन स्टार्टिंग में भी था हमारा सेक्शन ए के अंदर, सेम वही चीज हमें बतानी है उसकी प्रॉपर्टीज की वजह से ही। Why are carbon and its compound used as fuel for most applications? Most of applications के लिए कार्बन और कार्बन से कंपाउंड के जो हैं फ्यूल के रूप में यूज किए जाते हैं, क्यों यूज किए जाते हैं। Next study the diagram and answer the following. हमें ये फिगर बताना है किसका है, अमीबा का स्ट्रक्चर आपको इजीली दिख रहा है, उसके बेसिस पे आपको क्या करना है, यहाँ पे इसका process shown in the picture, इसके प्रोसेस को डिफाइन करना है कि किस तरीके से ये फूड को खाता है और खाने के बाद कैसे ये अब उसको डिवाइड कर देता है, ये तो आप इजीली बता दोगे। Answer the following question, define electric power. Electric power क्या होती है, पावर का मतलब क्या होता है, रेट ऑफ डूइंग वर्क या फिर capacity of doing work. What is superconductor क्या होते हैं, give two examples. What does an electric circuit mean, electric circuit का क्या मीनिंग होता है, ये सिंपल सिंपल सी डेफिनेशन है। Next, how can three resistance of two ohm, three ohm, six ohm be connected to give a total of four ohm. ऐसा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे पास ये तीन रेजिस्टेंस दे रखे हैं और हमें रिजल्टेंट 4 ओम चाहिए, तो हमें बताना है इनमें से कौन से दो को हम सीरीज में जोड़े या तीनों को सीरीज में जोड़े या तीनों को पैरेलल में जोड़े कि हमारा रिजल्टेंट 4 ओम आ जाए। सेकंड केस में 1 ओम चाहिए तो उसके लिए भी आपको बतानी है इनकी कनेक्टिविटी कैसे होगी। नेक्स्ट है how many one seventy six ohm resistors in parallel are required to carry 5 ampere on a 220 volt line. बिल्कुल सिंपल है, ओम्स लॉ का फॉर्मूला यूज होगा। In the circuit diagram shown below calculate total resistance बताना है इसका, दोनों पैरेलल में, पैरेलल में कैसे जुड़ते हैं resistance, one by R is equal to one by R one plus one by R two. Current shown by the ammeter, current बताना है, टोटल रेजिस्टेंस निकल जाएगी, वोल्टेज है, ओम्स लॉ का formula V is equal to R I use करेंगे, आर निकल जाएगा, करंट निकालना है, वोल्टेज दे रखी है 2 वोल्ट। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन।
Answer the following question. यहाँ पे क्या दे रखा है, ये हमारे सिंपल से क्वेश्चन है, नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस के हैं और हमारे क्या है ये डिकम्पोजर्स क्या होते हैं, ओजोन लेयर डिप्लीशन के कोज क्या है, ये सब बताने, ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं सेक्शन सी के ऊपर। सेक्शन सी हमारा क्या है, रिप्रोडक्शन सिस्टम से है क्वेश्चन, पढ़ लेना आप, देखना एक बार ट्राई करके, ठीक है। बहुत ज्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, बहुत ज्यादा, तो इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूं यहाँ पे। What has government done to stop female foeticides, तो इसके लिए आपको बताना है कि गवर्नमेंट क्या क्या यहाँ पे प्रोसेस जो है, कौन कौन से स्टेप्स जो है वो ले रही है, वो आपको डिफाइन करने हैं। ये क्वेश्चन कर लेंगे। स्टेट्स ओम्स लॉ, ओम्स लॉ को डिफाइन करना है। ये हमें एक जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग दे रखा है, उसको डिफाइन करना है, उसके इफेक्ट शो करने हैं। और इसमें एक न्यूमेरिकल दे रखा है हमारे पास ये, और यहाँ पे ग्राफ, ग्राफ प्लॉट करना है ओम्स लॉ की हेल्प से। वोल्टेज दे रखा है, करंट दे रखा है, तो यहाँ पे दोनों का ग्राफ आपको शो ऑफ करना है। नेक्स्ट है electric lamp of resistance 20 ohm दे रखा है, कंडक्टर ऑफ रेजिस्टेंस दे रखा 4 ohm connected to a 6 volt battery as shown in the figure. Total resistance of the circuit निकालना है, वोल्टेज से कोई मतलब नहीं है। 20 और 4 किसमें सीरीज में, तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया बच्चों, 24 ohm. Current through the circuit निकालना है, 24 ओम क्या हो गया हमारा रेजिस्टेंस, वोल्टेज होगी 6, 24 बाई 6 कितना हो गया, 4 एम्पियर करंट आ गया। पोटेंशियल डिफरेंस बताना है, वी आप इजिली फाइंड आउट कर लोगे। पावर ऑफ द लैंप क्या होता है हमारा, P is equal to V I, voltage into current, तो वो फॉर्मूला लगा के हम इजिली कर लेंगे। अब ये मत बोलना कमेंट करके कि सर साइंस पढ़ाओ हमें, मैथ से ही आप पहले मैथ ही करो कंप्लीट, तो मैथ करते रहो। और कोई भी आपको अगर और भी बहुत सारे Sample Paper है उनकी वीडियो भी मैं आपको दे दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सारे Sample Paper मैं यहाँ आपको, आपको दिखा दूंगा। अगर बुक को परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। Thank you students for watching Nexa Classes video. बस एक सपोर्ट कर देना, अगर आपको Nexa Classes से सपोर्ट मिला है पूरे ईयर, तो जो प्रीवियस क्लास में नाइन्थ क्लास में स्टूडेंट्स हैं उनको प्लीज Nexa Classes के बारे में बताइए, ताकि उनका भी भला हो सके, वो भी कुछ सीख सके और मैं उनका सपोर्ट कर सकूं। तो कर भला तो हो भला। Thank you students for watching Nexa Classes video.